हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। शुरुआत करेंगे INDEGENE IPO से। तो आपको पता ही है दोस्तों, ये इशू ओपन होने वाला है कब से, 6 मई से लगाकर 8 मई के बीच में ये नया मेन बोर्ड IPO जो ओपन होने वाला है। दो रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, 430 से 452 रुपीज़ का प्राइस बैंड है, 33 शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर 1841 करोड़ का ये IPO है, जिसमें से 760 करोड़ का तो फ्रेश इशू और बचा हुआ बाकी का ऑफर फॉर सेल करीबन 1081 करोड़ का। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट रखा है करीबन थर्टी रुपीज़ पर शेयर का। तो अगर आप INDEGENE के एम्प्लॉय है तो आपके लिए तीस रुपये पर शेयर का आपको डिस्काउंट मिलेगा, यानी जो 452 का शेयर है वो आपको बेसिकली चार सौ बावन में से आप तीस माइनस कर दीजिए, यानी आपको चार सौ बाईस रुपये का मिलता हुआ नजर आएगा एक शेयर। तो इस तरीके से आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। बाकी इसकी लिस्टिंग BSE, NSE दोनों पर आपको देखने को मिलने वाली है। इसके अंदर दोस्तों रिजर्वेशन है 50% for the QIB category, 35% for the retail category and 15% for the HNI category. इसका दोस्तों डिटेल वीडियो की हमने बात कही थी और वो डिटेल वीडियो जल्द चैनल पर अपलोड होने वाला है, जिसमें हम कंपनी के बारे में बात करेंगे, कंपनी के क्या पॉजिटिव्स है क्या नेगेटिव्स है, ये सब हम चर्चा करेंगे उस वीडियो के अंदर। तो वीडियो वो आने वाला है, तो बस उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए ताकि आपको सबसे पहले अपडेट मिल सके। नेक्स्ट दोस्तों जो IPO है वो है TBO TEK, एक और नया मेन बोर्ड IPO जो 8 तारीख से 10 तारीख के बीच में ओपन होने वाला है। और अब आपको मैं ये कह सकता हूँ कि देखिए मई के मंथ के अंदर आप ऑलमोस्ट 5 से 6 मेन बोर्ड IPO के लिए तैयार हो जाइए। मतलब 3 तो पक्का हो चुका है, कौन कौन से हैं वो आपको पता चल जाएगा इस वीडियो में, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि 3 और आने की एक्सपेक्टेशंस है। सो TBO TEK 8 से 10 मई के बीच में ओपन होगा, 1 रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, प्राइस में अभी तक तय नहीं किया गया है, बट ये भी दोस्तों इवेंचुअली डिसाइड हो जाएगा अगले 2 से 3 दिनों के अंदर। नेक्स्ट दोस्तों इसका जो इशू साइज है वो भी पता नहीं है प्रॉपर क्या रहने वाला है, बट 400 करोड़ का फ्रेश इशू रहेगा और बाकी का बचा हुआ ऑफर फॉर सेल रहेगा। BSE, NSE दोनों पर इसकी लिस्टिंग होगी। हाँ, इसके अंदर बात क्या है कि 75% रिजर्वेशन है for the QIB category, 15% है for the HNI category and 10% ही है only for the retail category. तो जो इसमें रिटेल का पोर्शन है वो मात्र 10% का रखा गया है। रीज़न क्या है, कंपनी क्योंकि दोस्तों घाटे में थी, अभी मुनाफे में है, लेकिन पहले घाटे में थी और आप कंसेक्यूटिव आपको मतलब 3 सालों तक लगातार मुनाफे में देना पड़ता है, तब जाकर आप 35% रिटेल पोर्शन रख सकते हैं। लेकिन हाँ, वो कंपनी उस लाइन पे नहीं खड़ी हो पाई, इसलिए कंपनी को दस परसेंट रिजर्वेशन रखना पड़ा। बाकी 75% रिजर्वेशन किसके पास रहेगा, QIB category के पास। इसके बाद दोस्तों जो नया मेन बोर्ड IPO जिसका अनाउंसमेंट आज ऑलमोस्ट हो गया है, जिसका नाम है AADHAR HOUSING FINANCE। जी हाँ, 8 मई से 10 मई के बीच में नया मेन बोर्ड IPO ओपन होने वाला है, यानी 8 मई से दो मेन बोर्ड IPO ओपन होंगे, AADHAR HOUSING और दोस्तों जो दूसरा IPO है वो कौन सा है, वो है TBO। तो दो IPO ओपन होने वाले हैं 8 तारीख से, याद रखिएगा, फंड्स आपको तैयार रखने हैं। AADHAR HOUSING और TBO TEK। इसके अलावा दोस्तों देखिए SME भी है, SME भी तगड़ा आपको अभी एक्शन देखने को मिल रहा है। सो दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है थ्री थाउज़ेंड करोड़ का इस ipo का साइज़ है। कल आपको बता देता, पाँच हज़ार करोड़ का नहीं है। कंपनी ने अपना साइज़ जो है वो रिड्यूस कर लिया है और उसको तीन हज़ार करोड़ का कर लिया है। कुल मिलाकर जिसमें से एक हज़ार करोड़ का तो फ्रेश इशू रहेगा और दो हज़ार करोड़ का ऑफर फॉर सेल रहेगा। B S C N S C दोनों पर इसकी लिस्टिंग आपको देखने को मिलेगी। इसके अंदर दोस्तों रिजर्वेशन फिफ्टी परसेंट है क्यूआईबी कैटेगरी के लिए, थर्टी फाइव परसेंट है रिटेल कैटेगरी के लिए और पंद्रह परसेंट है एच एन आई कैटेगरी के लिए। तो देख सकते हैं कि तीन हज़ार करोड़ का ये इशू है, जिसमें से पैंतीस परसेंट जो है वो रिटेल के पास का है। तो रिटेल के पास अच्छा हिस्सा रहेगा। बाकी कंपनी के बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी देता हूँ। आधार HOUSING FINANCE दोस्तों नाम से चल जाता है कि एक HOUSING FINANCE कंपनी है जो बेसिकली टारगेट करती है लोअर इनकम सेगमेंट ग्रुप को। जो कंपनी का डीप इंपैक्ट जो ब्रांचेज है वो basically sales officers aim to serve customers in India tier four and tier five towns. मतलब अगर आप देखेंगे तो कंपनी हम कह सकते हैं बेसिकली जो लोअर इनकम सेगमेंट ग्रुप है इंडिया में उसको सिंपली टारगेट करता है। कंपनी ने ऑलमोस्ट 12,221 आधार मित्र मित्र मतलब मित्र who get referral fees for sourcing customer loan, ये भी कंपनी ने इनरोल कर रखा है। मतलब इंटरेस्टिंग टाइप की कंपनी है, इनके पास 471 ब्रांचेज है, 91 सेल्स ऑफिसर्स है। ये ब्रांच और सेल ऑफिसर्स जो है वो करीबन 20 स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में फैली हुई है। कंपनी ऑलमोस्ट 10,926 पिन कोड्स पे अवेलेबल है। तो अपने आप में देखिए कंपनी का एक वाइड एरिया ऑफ नेटवर्क है। इसके बारे में हम डिटेल में बहुत जल्द बात करेंगे। थोड़े से फाइनेंशियल्स पे देख लेते हैं। तो देखिए कंपनी के फाइनेंशियल्स आप देख सकते हैं, लगातार कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज होता जा रहा है, कंपनी का मुनाफा लगातार इंक्रीज होता जा रहा है। जरूर आप देखेंगे तो बोरिंग आपको काफ़ी हाई दिखेगी, बट ये बात ध्यान रखिए ये HOUSING FINANCE बिजनेस है तो इस पर बोरिंग मैटर नहीं करती है, ठीक है। एनपीए सब होता है वो इंपॉर्टेंट है, बट उसके बारे में हम आगे बात करेंगे बहुत जल्द। GMP में शुरुआत करेंगे रिफैक्ट्री शेप्स, एक N S E S M issue है जो ओपन होने वाला है from six May to ninth May. Thirty one rupees का इसका प्राइस बैंड है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है। 18.60 करोड़ का दोस्तों इस ipo का साइज है और ये 6 मई से 9 मई के बीच में ओपन होने जा रहा है। Next is fine listings technologies, एक B S E S M issue जो करीबन एक सौ तेईस रुपये का है, 13.53 करोड़ का है दोस्तों इस ipo का साइज है और 7 मई से 9 मई के बीच में ये भी एक नया B S E S M issue है जो ओपन होने जा रहा है। नेक्स्ट इज विंसॉल इंजीनियर्स, एक B S E, sorry, N S E S M E issue जो ओपन होने वाला है कब से, फ्रॉम सिक्स मई टू नाइन्थ में। सेवेंटी फाइव रुपीज़ का प्राइस बैंड है, सिक्सटी रुपीज़ का ग्रे मार्केट है, यानी अस्सी परसेंट का इसका प्रीमियम चल रहा है। बाकी दोस्तों ये जो इशू है वो twenty three point three six crore का इस ipo का साइज है और अपने आप में देखिए बढ़िया करता हुआ देखने को मिलेगा, इस प्रकार की पूरी एक्सपेक्टेशंस है। Next is INDEGENE, grey market लगातार बढ़ने का नाम ले रही है, बिल्कुल घटने का नाम कहीं भी नहीं है और अच्छी बात है ये। फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी टू रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड के सामने दो सौ अड़तीस रुपये का प्रीमियम चल रहा है, यानी ऑलमोस्ट सिक्स नाइन्टी रुपीज़ यानी fifty two point six five percent ऊपर लिस्टिंग होने का एस्टिमेट है। देखिए एक बात ध्यान रखिएगा, 3 मई को इसकी एंकर बुक निकल कर आएगी तो हमको एंकर इन्वेस्टर्स देखने की कौन-कौन से निकल कर आते हैं इस इशू के अंदर, वो भी इंटरेस्टिंग रहेगा। उसके बाद भी हम कह सकते हैं ग्रे मार्केट में आपको उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, बट ये बात साफ है।
जिस तरीके का एक्शन हमने हाल ही में मेन बोर्ड आईपीओ में देखा है, इसके अंदर एक्शन आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट है स्लोन इन्फो सिस्टम्स, एक N S C S M issue जो करीबन सेवेंटी नाइन रुपीज़ का जिसका प्राइस है, फोर्टी रुपीज़ का ग्रे मार्केट यानी ऑलमोस्ट पचास परसेंट का प्रीमियम चलता हुआ नजर आ रहा है। इलेवन पॉइंट जीरो सिक्स करोड़ का इस आईपीओ का साइज़ है। तो ये बात साफ है कि एस एम ईज में भी देखिए एक्शन तो काफ़ी तगड़ा है और ये भी बढ़िया करेगा। तीन मई से सात मई को ओपन होगा। नेक्स्ट है दोस्तों साई स्वामी मेटल्स जो ऑलरेडी ओपन है, क्योंकि आज देखिए मार्केट बंद है तो ये भी बंद है। अब आपके पास दो दिन बाकी है इस इशू में लगाने का। वैसे तो देखिए पहले दिन बाईस तेईस गुना सब्सक्राइब हुआ है और ये दिखाता क्या है कि एक्शन सुपर्ब है। साठ रुपये का इसका प्राइस बैंड है, सेवेंटी फाइव परसेंट का प्रीमियम आप देख सकते हैं। ये इशू कब क्लोज होगा? तीन मई को, यानी दो और तीन मई दो दिन आपके पास अभी अवेलेबल है जब आप इस इशू में पैसा लगा सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों रैक्स एंड रोलर्स, एक B S C S M issue जो क्लोज होगा कब? छः मई को। अ, करीबन तीस करोड़ का इस आईपीओ का साइज़ है, ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव परसेंट का प्रीमियम है और तीन गुना अभी तक सब्सक्राइब भी हो चुका है। तो बिल्कुल इस इशू के अंदर भी आप चाहे तो पैसा लगा सकते हैं। अगर यहाँ पर सब्सक्रिप्शन ठीक ठाक निकल कर आता है, ग्रे मार्केट टिकती है तो मैं यही कहूँगा, देखिए एस एम ई सेगमेंट का जो भी इशू है उसमें सबसे पहले कंपनी को आप समझिए, बिकॉज देखिए एस एम ई में आग बंद करके कृपया करके ना लगाएं, ग्रे मार्केट को देखकर भी ना लगाएं। मैं तो ये कहूँगा सबसे पहले समझे कंपनी को, फिर जाकर पैसा लगाएं। ठीक है, ग्रे मार्केट अच्छी है, सब्सक्रिप्शन अच्छा आना चाहिए, बट द थिंग इज़ कि आपको पता होना चाहिए कि हाँ कंपनी बेसिकली करती क्या है, राइट, आपको वो पता होना चाहिए। उसके बाद जाकर मैं कहूँगा कि पैसा लगाइए। नेक्स्ट है एम के प्रोडक्ट्स, एक और B S C S M issue जो दोस्तों, अ, यहाँ पर ओपन हो चुका है, पहला दिन कंप्लीट भी हो चुका है और पहले दिन करीबन पैंतीस गुना सब्सक्राइब भी हुआ। बाकी इक्यासी परसेंट का इसका प्रीमियम है। और दोस्तों ये जो इशू है वो क्लोज कब होगा? तीन मई को अगेन, तो दो दिन आपके पास बचे हैं। इशू का साइज़ काफ़ी छोटा है, ओनली 12.61 करोड़ का इस आईपीओ का साइज़ है, इसीलिए हम कह सकते हैं इतना सब्सक्राइब भी हो चुका है। बाकी बढ़िया है, बढ़िया कर रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब लेट्स सी टोटल कितना और सब्सक्राइब ये इशू हो पाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अब एक्शन याद रखिएगा, एसएमई में पूरा है, मेन बोर्ड में पूरा है, और आपको भी अगर इस पूरे एक्शन का फ़ायदा उठाना है तो बस आपको चैनल के साथ जुड़े रहना है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस और वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज़ के साथ, बिकॉज सबका मुनाफा होना चाहिए, राइट। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.